हुआ है है स्वागत है आप सभी का मैं हूँ सवरभ देवेटकर आपका mathematical and motivational mentor आज कुछ energy ज्यादा है क्योंकि आज कैंडीड बाते session 2 लेके आपके सामने आया हूं session 1 शायद आपने जरूर देखा है अच्छा नहीं देखा है तो पहले जाके आई बटन पर क्लिक कर दीजिए उपर दीख रहा है और क्लिक करके पहले session 1 देख लिए क्योंकि वहां पर हम लोग ने cover किया था ask yourself ask yourself team w की strategy मैंने आप से कही थी team w strategy बहुत बढ़िया है आज कुछ इस नया strategy के साथ आपके सामने आया हूँ आपने topic का नाम तो देखा ही रहेगा regulate your mind आपके mind को अपको क्या करना है regulate करना है काफी सारे videos काफी सारे podcast काफी सारे लोगों की बाते अपनी सुनी रहेगी देखी भी रहेगी लोग कह रहे control your mind, control your emotions, control your thoughts according to me यह थोड़ा सा कई न कई अपने आप में गलत है गलत है क्यों बोल रख? because आप अपने thoughts को control नहीं कर सकते आप अपने thoughts को regulate कर सकते हो जी हाँ मैंने क्या कहा? आप अपने thoughts को regulate कर सकते हो इस direction में regulate करना जिस direction में आपने अपना desired goal रखा है आपने अपना final aim रखा है कई सारे example, कई सारे research में आपके सामने रखने वाला हो ये video में तो video को अंत तक, end तक पूरा देखिए तब जाके strategy आपके लिमाप में पूरी fit हो जाएगी शुरुआत करते है video के साथ, चालू करता हूँ तो let's see, पहला point अपने सामने क्या आ रहा है पहला point अपने को दिखाई दे रहा है अगर आप देख पा रहे हो simple सी चीज़ है कोई भी चीज़ according to the University of California according to the University of California neurologist department में एक research के दोरान कहा गया था एक ordinary इंसान अपने जिंदेगी में अपने एक दिन में कम से कम 70,000 thoughts सोचता है क्या बोला मैंने 70,000 thoughts 70,000 thoughts per day एक दिन में 70,000 thoughts थोड़ा calculation और deep कर दे come on 70,000 per day इसका मतलब 3,000, 3,000 per hour थोड़ा और deep में जाते है come on 50 thoughts 50 thoughts per minute एक minute में 50 thoughts आप सोचते हो थोड़ा और deep जाएंगे come on इसका मतलब approximately अंदार से 1 second में 1 thought आपके दिमाग में आता ही आता है अब 1 second में 1 thought आ गया इसका मतलब क्या हो गया अगर आप सोचोगे simple बात है आपने एक example के तौर पर रखता हूँ मैं example में बहुत जादा डील करता हूँ जब तक example सामने नहीं आता एक उधारन जिसका हम लोग इंदी में कहते है वह सामने नहीं आएगा तब तक आपको अच्छे से समझेगा नहीं तो students इंडिया यूथ का देश से तो पहले एक students के लिए example में सामने रखना चाहता हूँ एक 12th वाला student या 12th standard में जो अभी है 11th में जो अभी है उनके लिए specially those who want to go for engineering they have to crack a JEE exam those who want to go for CA they have to crack a CPT exam those who want to go for MBAs they have to crack a CAT exam तो यह सारी जो exam से for example JEE exam में आपको चाहिए All India Rank 100 के अंदर मतलब 100 के अंदर Below 100 आपको All India Rank चाहिए या फिर Boats में 90% चाहिए अच्छा वो बच्चे की सिनारियों बताते है घर पे Mobile है Mobile में PUBG है PUBG है उसके साथ-साथ COD भी है नया trend चालव है COD भी है यह दिन में वो बच्चे के दिमाग में आ रहा है winner winner chicken dinner PUBG की बात कर रहा हूं या फिर I got a supply यह भी PUBG की बात कर रहा हूं Netflix में है Money Ice की बात करते है जो trending में है तो यह सब thoughts अगर दिमाग में आ रहा है और कही न कहीं एक कोजे में उसके चाहिए कि मेरे को 90% चाहिए ही चाहिए ऐसा अगर उसका desired final goal है तो देखो सतर हजार thoughts में से पचास हजार thoughts भी अगर वो सोच लेता है पढ़ाई के बारे में और उसके according regulate कर लेता है अपने दिन को या फिर अपने per hour को तो मेरे को नहीं लगता उसको 90% मिलना कोई जादा बड़ी बात हो जाएगी तो simple है आप अपने thoughts को regulate कर लो उस दिशा में उसको लेके जाओ जिस दिशा में आपको पहुचना है एक road map में आपके सामने रख रहा हो दो तरीकी का roads आपको दिख रहा है एक है desired goal आप यहां पे देख सकते हो दूसरा है कई unknown जगे पे वो जा रहा है अब ऐसा जब होता है simple है दो options है तो obviously you will choose the road wherever you want to go आपको जहां पे जाना है वही road आप चूज करोगे जहां पता ही नहीं है वहां पे road क्यों चूज करोगे for example आप train में बैटना चाहते हो जिस direction में जाना चाहते हो उसी direction का ticket आप निकालोगे वही platform पकड़ोगे वही train में बैटोगे simple example सबको बहुत अच्छे से समझ में आ रहेगा तो simple है जहां पे जाना है वही thoughts को regulate करते रहो बहुत लोगों मन में आता रहेगा regulate मतलब क्या don't worry इसका थोड़ा और example में आपके सामने रखने वालो तो मज़ा आ जाएगा अब simple सी बात है यह road map तो मेरे को समझ गया आगे बढ़ता हो businessman के लिए एक example लेना चाहता हो because India में start-ups काफी जादा है बहुत खुश हुम है इसके लिए because India की youth start-ups में बहुत believe कर रहे है तो simple है जब start-ups शुरू करते हैं तो सारे businessman के लिए simple suggestion मेरी तरफ से अपने business partner को साथ में तो रखो ही लेकिन अपने mind को पहला business partner बनाओ क्योंकि वो जो बोलता है वो सही होता है और नहीं भी सही रहेगा तो आपको उसको सही prove करने आना चाहिए एक sentence बोलता हूँ एक sentence बोलता हूँ बहुत मज़ा आ जाएगा don't prove yourself improve yourself because improving itself says I am proving क्या बोला मैंने come on यहां पर देख सकते हो don't prove yourself improve yourself because improve itself says I am proving इसका मतलब दुनिया को तो prove होता है लेकिन खुद ने जो decision लिया है उसके साथ भी आप prove कर सकते हो कि आपको exactly क्या करना था आगे बढ़ता हूँ next thought के साथ businessman के लिए बताया कि अपने mind को पहला पहला regulate कर लो उसको पहले business partner बना लो you will achieve whatever you want in your life and in your business थोड़ा आगे बढ़ता हूँ उसेन बोल्ट अगर सब लोग ने सुना है आप उनका photo यहां पर देख सकते हैं उसेन बोल्ट सब लोग ने सुना रहेगा he is the fastest runner टेज दौडने वाला athletes है पुरी दुनिया में खुदी-खुद के record हर time तोड़ता है तो जब यह प्राक्टिस करते रहेंगे कभी आपने सोचा है प्राक्टिस करते था है उन्होंने अपने mind को किस तरीके से regulate किया रहेगा सोचो किस तरीके से regulate उसको किया रहेगा कि मैंने world record तो बनाया है मेरा record तो कोई नहीं तोड़ पाएगा ऐसे बिल्कुल नहीं सोचते है वो हमेशा हर बार नया world record बनाने का कोशिश करते है आप भी इसी तरीके का सोच लो और ठान लो और उसी हिसाब से अपने mind को regulate करो एक सोच बताता हूँ अपने घर पे है ना fan है TV है, mobile है, amplifier है refrigerator है, washing machine है microwave होँपने काफी सारे electrical appliances सबको होता है regulator fan के साथ वाला regulator तो आप सबको पता रहेगा सबके साथ होता है regulator आप उसकी speed कम कर सकते हो कर सकते हो, according to you आप उसकी speed adjust कर सकते हो अब सोचो यह सारे electrical appliances आप अगर adjust कर सकते हो तो जिसने इस सब appliances इसको बनाया, वो mind को आप क्यों नहीं regulate कर सकते, इस जरह सोचो और उस according अपने mind को regulate करते रहो, and regulate करना, especially for students, those who are studying, उनके लिए thoughts आएंगे, जरूर आएंगे दिमाग में, लेकिन कौन से thoughts लेना है, कौन से thoughts नहीं लेना है, किस thoughts की तरफ जाना है, for example, जैसे मैंने PUBG, COD, Netflix, Amazon Prime, Hot starring, सबका example दिया, करो, ये सब कुछ करो, मैं उसके खिलाब बिल्कुल भी नहीं हो, लेकिन दिन का कुछ specific time उसके साथ बिताना, बाकि सारा time आप अपने books के साथ बिताओगे, because जब तक books को टक्स नहीं करोगे, तब तब आपका desired goal आपको नहीं मिलने वाला है, तो सोच लो, and उसके according अपने mind को regulate करते रहो, तब जाके समझ में आएगा, मैं क्या बोल रहा हूँ, and last but not least, बहुत सारे लोग कहते हैं, कि मैं अपने मन की करता हूँ, मन जो बोलता हूँ, मेरे mind ने ये कहा तो मैं ये करूँगा, मेरे mind ने वो कहा तो मैं वो करूँगा, मैं मन का राजा हूँ, गलत बोल रहे हूँ, वो मन के राजा ने है, वो मन के गुलाम है, क्या बोल रहा हूँ, मैं मन के गुलाम है, क्योंकि वो मन की सुन रहे है, उल्टा करना हमेशा, आज के बाद ये वीडियो के बाद उल्टा करो, मन की मत सुनो, अपनी जो राय है न वो मन को बताओ, भाई मेरे को अब भी यही करना है तो मैं यही करूँगा इसका भी एक example आपके सामने रखता हो तो समझ में आ जाएगा मैं क्या बोल रहा हूं अच्छा कभी जिम गहे रहोगे आप सब लोग जिम में एक diet plan दिया जाता है diet plan कि मेरे को अगर weight loss करना है तो यही खाना यह चीज को avoid करना है वो चीज को avoid करना है weight gain करना है तो कुछ उल्टा करना पड़ेगा यह सब में अगर आप diet plan follow करते हो diet plan follow करोगे तब जाके तो body में कुछ improvisation मिलेगा आपको same चीज यहां पर है अपना diet plan अपना पड़ाई का plan बनाओ उसको follow करो तब जाके आपको समझेगा कि मेरा कितना time आज तक waste हुआ है और आज के बाद वो time बिल्कुल waste मत करना so regulate your mind guys and if you want any new topics from this Candid Bate Sessions तो please write down in the comment section and Baju में जो subscribe बोला लाल बटने वो नहीं दबाए तो please उसको press कर देना because आप जितना subscribe करोगे उतना जादा motivation हम लोगों को आता है नया नया topics बनाने के लिए बहुत मज़ा आता है and आपका likes हम लोगों को बहुत माइने रखता है so please like, share and subscribe to our channel and अपने friends and family के साथ ये वीडियो जरूर शेयर कर दीजिए हम लोग Facebook पे है WhatsApp, Instagram, Twitter सब जगे पे अवेलेबल है सब जगे पे हम लोगों का वीडियो शेयर कर दीजिए ताकि फट से अपने friends को भी ये सब कुछ समझ में आ जाए so मिलते हैं नए सेशन के साथ, नए Candid बाते सेशन के साथ, अपने ही Candid बातों में तब तक के लिए Good Day, Take Care and Thank You Very Much